Jai shri Krishna. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि आपके दिल में किसका नाम है, आप किसे पसंद करते हैं, आपके दिल में कौन रहता है। डियर, आज हम इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं और हमने इसमें ऑप्शन दे रखे हैं, आप एक ऑप्शन चूज़ कर लीजिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, आपके दिल में जिनका नाम है वो आपकी फैमिली है। आप अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं। आप अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आप उन्हें कभी किसी प्रॉब्लम में नहीं देख सकते हैं। अगर आपको पता चल जाता है कि आपकी फैमिली को किसी बात से टेंशन है तो आप उसे कम करने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग हैं जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, तो वो हर टाइम यही सोचते हैं कि वो क्या करें, कुछ ऐसा काम करें, कोई जॉब करें जिससे वो अपनी फैमिली की हेल्प कर सकें। लेकिन डियर, हो सकता है कि आप अभी छोटे हो, अभी आप अपनी फैमिली की हेल्प नहीं कर सकते हैं, तो इस वजह से आप अभी नहीं कुछ कर पा रहे, लेकिन आप करने के बारे में सोचते हैं। आप सोचते हैं कि कितनी जल्दी आपको कोई जॉब मिल जाए, आप कोई भी काम करें तो आप अपनी फैमिली की हेल्प कर सकें। डियर, आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं और आप अपनी फैमिली से ज़्यादा कुछ नहीं मांगते हैं। अगर आपको कभी कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ती है ना, जैसे आप किसी को देखते हैं वो चीज़ आपको अच्छी लग रही है, आप उसे लेना चाहते हैं लेकिन आप उसे नहीं कहते हैं। आप अपनी ख्वाहिशें अपने दिल के अंदर ही रखते हैं। तो आपको ऐसा लगता है कि अभी घर में सब कुछ ठीक नहीं है, अभी ये सब चीज़ नहीं ले सकते हैं। आप सिर्फ अपनी ज़रूरतें पूरी करते हैं, अपनी इच्छाएं पूरी नहीं करते हैं। आप अपनी फैमिली से ज़्यादा डिमांड नहीं करते हैं। तो डियर, आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं। कुछ लोग हैं जिनकी फैमिली में हो सकता है कि उनके पिताजी ना हो या फिर उनकी माँ ना हो, तो डियर वो नहीं है, लेकिन आपके दिल में आज भी है। आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं, अपनी मम्मा अपने पापा से बहुत प्यार करते हैं। कुछ लोगों के साथ ऐसा हो सकता है कि कोई नहीं है, लेकिन वो आज भी आपके दिल में है।
आप आज भी उन्हें उतना ही प्यार करते हैं, उन्हें याद करते हैं, उनके साथ बिताए हुए पलों को याद करते हैं, उन्होंने आपको जो अच्छी बातें सिखाई हैं आप उन्हें याद रखते हैं, उन्होंने आपको कैसे जीना सिखाया है, कैसे रहना चाहिए, क्या सही है क्या गलत है, आपको हर टाइम उस बात के बारे में याद आती है। जैसे कोई फेस्टिवल होता है उस टाइम पे वो क्या कहते थे, क्या बोलते थे, क्या सिखाते थे, वो सारी चीज़ें आपको याद आती हैं। उनके साथ बिताए हुए पलों को इस तरह से महसूस करते हैं, फील करते हैं कि जैसे वो आज भी आपके पास हैं। डियर, वो आज भी आपके दिल में है, आज भी आपने उन्हें दिल में अपने रखा है, आज भी वो आपके दिल में रहते हैं, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। आप सोचते हैं कि उनके लिए आज भी अगर आपको कुछ करना हो तो आप वो सब कर सकते हैं। आप आज भी उनके लिए बहुत कुछ करने की कोशिश करते हैं। डियर, आप ये सोचते हैं कि अगर वो आपको देखते होंगे एनर्जी के रूप में तो डियर उन्हें तकलीफ़ ना हो, आप उनके हिसाब से चलना चाहते हैं। कुछ लोगों के हो सकता है कि कोविड में उनके साथ ना हो, उनसे दूर हो गए हों और वो चाहते हो कि आप कुछ करें, आप कुछ बने, तो डियर आप बहुत मेहनत कर रहे हैं उनका सपना पूरा करने के लिए, उनकी तरह रहने के लिए, जैसे वो आपको बनाना चाहते थे। आज भी वो आपके दिल में है और डियर दिल में जो रहते हैं वो कभी दूर नहीं जाते हैं। वो तो तभी दूर जाते हैं ना जब ये दिल धड़कना छोड़ देता है। दिल में रहने वाले लोग कभी दूर नहीं जाते हैं। डियर, बहुत ज़्यादा ही आप अपनी फैमिली से कनेक्ट हैं, आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं और आपकी फैमिली भी आपसे बहुत प्यार करती है। कुछ लोग हैं जिनको अभी कोई प्रॉब्लम हो गई है, हो सकता है कि वो अपनी फैमिली से दूर हो गए हों किसी तरह से, किसी वजह से, हो सकता है कि उनकी फैमिली अभी उनसे नाराज़ हो, लेकिन फिर भी आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं और आप अपनी फैमिली को मनाना चाहते हैं। अगर आपकी गलती नहीं है और आपकी फैमिली को कोई गलतफहमी हो गई है तो भी डियर आप खुद झुकना चाहते हैं, आप खुद माफ़ी मांगना चाहते हैं। आपका दिल बहुत बड़ा दिल है। आप ये चाहते हैं कि अगर आपके झुकने से, आपकी माफ़ी मांगने से कोई रिश्ता बच सकता है तो बचा लिया जाए। डियर, आप बहुत सॉफ्ट हार्ट हैं, आप बहुत पॉजिटिव हैं, आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा ही। आपके दिल में आपकी फैमिली का नाम है, आपकी फैमिली रहती है, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। कुछ लोग हैं जिनके दिल में उनके बेस्ट फ्रेंड का नाम है। उनकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उनके दिमाग में जिसका सबसे पहले नाम आता है ना, तो उनके बेस्ट फ्रेंड का नाम आता है। अगर उनकी लाइफ में कोई टेंशन है तो उन्हें लगता है कि बात कर लेते हैं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपको उनसे बात करके ही बहुत सुकून मिल जाता है। जैसे हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा अच्छे से बात करते हो उनसे, वो आपको बहुत अच्छे से समझाते हो, या फिर वो ये बोलते हो कि जो होगा देखा जाएगा, तू इतनी टेंशन मत ले। जिस तरह से भी आप लोग बात करते हो अपने फ्रेंड सर्कल में, तो डियर आपके दिल में आपके फ्रेंड का नाम है, आप उनसे बहुत कनेक्ट हैं।
आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। आपको लगता है कि आपकी लाइफ में अगर आपके फ्रेंड आपके साथ हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। आपको अपने फ्रेंडों के साथ घूमना बहुत पसंद है, उनसे बात करना बहुत पसंद है। आपको हर एक फेस्टिवल में अपने फ्रेंड का साथ ज़रूरी चाहिए होता है। डियर, आप अपने फ्रेंड से बहुत ज़्यादा कनेक्ट हैं। हो सकता है कि ये आपके क्लासमेट हो या फिर कॉलेज फ्रेंड हो या फिर घर के आसपास ही जो लोग रहते हैं बहुत ख़ास फ्रेंड बन जाते हैं, तो डियर ये वो भी हो सकते हैं। या ये भी हो सकता है कि आपके कोई रिलेटिव्स हो, उनसे आपका कनेक्शन एक फ्रेंड की तरह हो, आप उन्हें एक फ्रेंड की तरह मानते हो, ये वो भी हो सकते हैं। डियर, आपके दिल में आपके फ्रेंड का नाम है। कुछ लोग हैं जो बचपन वाला प्यार है, जैसे कहते हैं ना, बचपन वाला प्यार भूल मत जाना रे। तो डियर, आप लोगों के बीच बचपन वाली फ्रेंडशिप है। आप लोग बचपन से एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं। आपने एक साथ उम्र जैसे साल जा रहे हैं ना, ये सारे साल आपने एक साथ जिए हो। आप दोनों एक दूसरे के बारे में बहुत अच्छे से जानते हो, बहुत अच्छे दोस्त हो और आपको एक दूसरे के साथ रहना ही बहुत अच्छा लगता है, एक दूसरे से बात करना ही बहुत अच्छा लगता है। तो डियर, आपके दिल में आपके फ्रेंड का नाम है, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। अगर वो आपसे कभी कोई बात बताएं तो फिर आप उनकी बात बहुत ध्यान से सुनते हैं। अगर वो आपको रात में भी कॉल करें तो आप उनसे बात करते हैं। आप उनकी हेल्प करने के लिए तैयार रहते हैं और वो आपकी। कुछ लोग हैं जो एक दूसरे की कोई मदद नहीं करते हैं, दूर दूर रहते हैं। कभी किसी को ज़रूरत पड़ती है तो आप दोनों एक दूसरे की मदद करने के लिए उस वक्त वहाँ पे होते नहीं हैं। लेकिन डियर, आप दोनों में बिना स्वार्थ वाली दोस्ती है। जैसे कुछ लोग में होता है ना कि मदद करते हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम पड़ती है तो आप उनके साथ होते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो वो आपके साथ होते हैं। लेकिन कुछ लोग हैं जो एक दूसरे की प्रॉब्लम में कभी एक दूसरे के साथ नहीं होते हैं, दूर रहते हैं, रोज़ रोज़ मिलना भी नहीं होता है, ज़्यादा देर बात करना भी नहीं होता है, लेकिन बहुत अच्छी फ्रेंडशिप है, बहुत ज़्यादा ही अच्छी दोस्ती है, बहुत गहरी दोस्ती है। जैसे कहते हैं ना कि ज़िंदगी में एक अच्छा दोस्त, एक सच्चा दोस्त मिलना भी बहुत बड़ी बात होती है। इसी तरह से डियर, आपको इनसे बात करके बहुत अच्छा लगता है। जब आप सब तरफ से निराश हो जाते हैं, आपको बहुत टेंशन होती है, ज़रूरी नहीं है कि कोई आपकी पैसे से मदद करे या किसी और चीज़ से मदद करे, लेकिन कभी-कभी कुछ परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं जिससे बात करके सुकून मिलता है। ऐसा लगता है कि हाँ, ये इंसान सच्चा है, सिर्फ बात कर लें आपको उससे सुकून मिलता है। तो डियर, कुछ लोग ऐसे हैं जो एक दूसरे से बात करके ही बहुत सुकून महसूस करते हैं, एक दूसरे से अपनी बात बता करके सुकून महसूस करते हैं। कोई भी टेंशन होती है सिर्फ कॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं तो अच्छा लगता है। तो डियर, आपके दिल में आपके फ्रेंड का नाम है, आपकी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती है, आप लोग बहुत सच्चे दोस्त हैं।
कुछ लोग हैं जिनके दिल में उनके एक्स का नाम है। हम्म, हम्म, कुछ लोग हैं जिनके दिल में उनके एक्स का नाम है। शादी हो चुकी है आपकी या फिर आपके पर्सन की, लेकिन आज भी आपके दिल में आपके एक्स पार्टनर का नाम है। आज भी आप उन्हें भूल नहीं पाए हैं। आप ये भी नहीं चाहते हैं कि अगर उनकी शादी हो गई है तो वो उस रिश्ते को ख़त्म करके आपके पास वापस आ जाए, लेकिन आज भी कहीं ना कहीं दिल में बहुत गहरे में उनके लिए उतना ही प्यार है। हो सकता है कि किसी इशू की वजह से आप दोनों एक ना हो पाए हों या ना हो पा रहे हों, तो डियर आपने किसी मजबूरी की वजह से उनसे दूरियां बना ली हो या फिर उनने बना ली हो, तो डियर आज भी वो आपके दिल में रहते हैं। आज भी उन्हें आपसे प्यार है और आपको उनसे प्यार है। हो सकता है कि किसी मजबूरी की वजह से या फिर आपकी फैमिली की वजह से आपकी शादी उनसे ना हो पाई हो और आपकी शादी किसी और से हो गई हो, तो डियर फिर भी आज भी आप उनसे प्यार करते हैं। आप अपनी फैमिली के लिए लॉयल हैं, आप अपने पर्सन के लिए हमेशा ईमानदार रहते हैं। आप उनसे बात नहीं करते हैं, अपने एक्स पार्टनर से कोई भी कांटेक्ट नहीं रखते हैं। आप अपने पर्सन, आप उनके साथ बहुत ईमानदारी से अपना रिश्ता निभा रहे हैं जिनसे आपकी शादी हुई है, लेकिन डियर प्यार जो है ना वो आज भी आपका उनसे है। तो डियर आप उन्हें भूल नहीं पाए हैं, उनसे प्यार उतना ही करते हैं। जैसे आपकी कोई प्रॉब्लम थी, कोई मजबूरी थी जिसके वजह से आप उनसे शादी तो नहीं कर पाए हैं, लेकिन प्यार भी आप उनसे ख़त्म नहीं कर पाए हैं। प्यार कभी मरता नहीं है ना, कुछ परिस्थितियों के हिसाब से बदल जाता है लेकिन कभी मरता नहीं है। तो डियर आज भी आपके दिल में आपके एक्स पार्टनर का नाम है, आज भी आप उन्हें पसंद करते हैं, उनसे प्यार करते हैं, लेकिन आप उनसे कांटेक्ट नहीं रखते हैं, उनसे बात नहीं कर रहे होंगे, लेकिन डियर आज भी आप उनसे प्यार बहुत करते हैं। आज भी आप उनसे कनेक्ट हैं, उनसे दूर नहीं हो पाए हैं। कुछ हालातों ने आपको दूर उनसे कर दिया है शारीरिक रूप पे, लेकिन सोल से आज भी आप कनेक्ट हैं। अगर उन्हें कभी कुछ होता है तो आपको जैसे महसूस होता है, कभी वो टेंशन में होते हैं, कोई प्रॉब्लम होती है, तो जैसे आपको उनकी एनर्जी मिरर करने लगती है। अचानक से बिना बात के आपका मन उदास रहने लगता है, आपको घबराहट सी महसूस होने लगती है। कुछ लोगों को पता होगा एनर्जी क्या है और कुछ लोगों को समझ में भी आ जाता होगा कि शायद उन्हें कोई प्रॉब्लम होगी, और कुछ लोगों को नहीं पता होगा। तो डियर ये एक साइन है कि जैसे एक सोल से सोल कनेक्ट होती है ना, तो उन्हें कुछ होता है तो वो एनर्जी मिरर करने लगती है, महसूस होने लगता है। अगर आपको कभी कुछ घबराहट सी होती होगी, अच्छा आपको अचानक से कुछ अच्छा नहीं लगता होगा, तो आपको उनकी याद आने लगती होगी कि वो ठीक है कि नहीं ठीक है, लेकिन आप उनसे कोई कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं करते हैं। तो डियर आज भी आप दोनों एक दूसरे की सोल से कनेक्ट हैं। मजबूरियों की वजह से आप लोग अलग हो गए हैं, लेकिन आज भी आप लोग एक दूसरे से कनेक्ट है सोल के माध्यम से, और आज भी एक दूसरे के दिल में आप लोग रहते हैं। आपके दिल में आपके एक्स पार्टनर आज भी रहते हैं, आप उन्हें मिस करते हैं। कभी-कभी तो उन्हें याद करके आप रोने भी लगते हैं, इमोशनल हो जाते हैं।
डियर, आप बहुत ज़्यादा ही पॉजिटिव हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं। आप लोगों की खुशी के लिए कुछ भी कर जाते हैं, आप लोगों के लिए जीते हैं, फिर भी लोग आपको कुछ जैसे समझते नहीं हैं। आपकी ये शिकायत रहती है हमेशा कि आप जितना, जैसे आप जितना लोगों के साथ करते हैं, हमेशा उनकी खुशी का खास ख्याल रखते हैं, उनके लिए पॉजिटिव करने की कोशिश करते हैं, लेकिन लोग आपको समझते नहीं हैं। वो फैमिली मेम्बर में हो या फिर रिलेटिव में हो, आपको वो लोग समझते नहीं हैं। तो आपको इस चीज़ की शिकायत हमेशा रहती है कि आपके साथ न्याय नहीं होता है। आप लोगों को प्यार देते हैं, आप लोगों के साथ अच्छा करते हैं, लेकिन आपके साथ कभी जल्दी अच्छा नहीं होता, लोग समझते नहीं हैं आपको। तो डियर, ये होता है, हम समझ रहे हैं आपके साथ, लेकिन आपको मेडिटेशन करना चाहिए, आपको खुद को हील करना चाहिए और आपको दूसरों से उम्मीदें नहीं रखनी चाहिए। आप दूसरों से उम्मीदें रखना बंद कर दीजिए, क्योंकि लोग आपको समझ सकें ऐसी हर किसी की एनर्जी नहीं है। आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, तो डियर आप जितना ज़्यादा मेडिटेशन करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन किया करिए, आपको जब भी टाइम मिला करे तब आप मेडिटेशन किया करिए, आप खुद को हील किया करिए, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सोल हैं, आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं। आपके साथ लोग क्या करते हैं आप इस बात पे ध्यान मत दिया करिए। जब भी आपको अच्छा ना लगे, थोड़ी सी टेंशन लगे, आप विपश्यना मेडिटेशन किया करिए और आप मंत्रा चैंटिंग कर सकते हैं, चक्रा हीलिंग कर सकते हैं। तो डियर आप कोई भी मेडिटेशन कर सकते हैं। अगर आपको कोई टेंशन हो रही है, आपको कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप विपश्यना मेडिटेशन किया करिए। जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे आप वैसे किया करिए, ठीक है। आपके लिए मेडिटेशन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए, क्योंकि सोचने का काम लोगों का है, लोगों को ही करने दीजिए। अगर आप ये करेंगे तो लोग क्या करेंगे। आप मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए, नेगेटिव बिल्कुल मत होइए। आप जो चाहते हैं आप उसे मैनिफेस्ट करिए, वो आपको ज़रूर मिलेगा। आप हमेशा पॉजिटिव रहिए। आपको हमारी रीडिंग कैसी लगी है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। Jai shri Krishna. Jai shri Krishna. Option number two, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। डियर, आपके दिल में किसका नाम है? आपके दिल में कौन रहता है? डियर, आपके दिल में आपके भाई बहन, हो सकता है कि ये आपसे बड़े हो या फिर छोटे हो।
डियर, आप इनके लिए कुछ भी कर सकते हैं। आप मैरिड भी हो सकते और अनमैरिड भी हो सकते हैं। अगर आप इनके साथ रहते हैं या फिर इनसे दूर रहते हैं तो आप इनके बारे में ही सोचते हैं। आप सोचते हैं कि इनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना आए, ये सेटल रहें, इनके करियर में कोई प्रॉब्लम ना आए। डियर, आप सिर्फ और सिर्फ इनके बारे में सोचते रहते हैं। हो सकता है कि अभी आपके भाई और या फिर बहन कुछ इनकी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही हो तो डियर आप बहुत टेंशन ले रहे हैं, आप बहुत फिक्र कर रहे हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि इनकी लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम ना आए, ये हमेशा खुश रहें, क्योंकि आप इन्हें खुश देख करके खुश हो जाते हैं। आपको ऐसा लगता है कि इनके अलावा आपकी ज़िंदगी में कोई नहीं है और आपके अलावा इनकी ज़िंदगी में कोई नहीं है। आप अपने भाई बहन से बहुत प्यार करते हैं। हो सकता है कि आपकी सिर्फ बहन हो या फिर भाई हो, तो डियर आपके दिल में आपके भाई बहन का नाम है, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। आपने उनके साथ जिस तरह से बचपना बिताया है तो आप उसी तरह से बहुत समझदार हो चुके हैं। जैसे कुछ लोग बचपन में ही बहुत समझदार हो जाते हैं, तो डियर एक आपके अंदर जैसे एक मदरली नेचर है, आप अपने भाई बहन से बहुत प्यार करते हैं। आप जैसे खुद को बड़ा मानते हैं, उन्हें छोटा मानते हैं। अगर उनसे कोई गलती हो जाती है तो आप बहुत जल्दी माफ़ कर देते हैं। आप सोचते हैं कि कोई बात नहीं, हो जाता है, सबसे हो जाता है। और डियर आप बहुत ज़्यादा ही बड़े दिल वाले हैं, आप हर किसी को बहुत जल्दी माफ़ कर देते हैं। अगर आपके भाई बहन आपको कुछ बोल भी देते हैं, गुस्सा भी हो जाते हैं, वो आपसे बात नहीं करते तो भी आप इनको मना लेते हैं, इनसे बात करते हैं। आप दोनों का बहुत अच्छा रिश्ता है, एक दूसरे से आप दोनों बहुत प्यार करते हैं। आपके दिल में आपके भाई या बहन का नाम है। डियर आप बहुत ज़्यादा ही पॉजिटिव हैं, आप अपने भाई बहन से बहुत प्यार करते हैं, आप इनके लिए कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। डियर कुछ लोग हैं जिनके दिल में उनके पार्टनर का नाम है, कुछ लोग हैं जिनकी पार्टनर से बात नहीं हो रही है, और कुछ लोग हैं जिनका बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, वो दोनों एक दूसरे से बात करे बिना तो रह ही नहीं सकते हैं। तो डियर कुछ लोग हैं जिनकी बात नहीं हो रही है, लेकिन आपके दिल में आपके पर्सन का नाम है, आप उनका इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ लोग हैं जिनके पर्सन उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते, उनसे बात नहीं कर रहे हैं, किसी थर्ड पर्सन की वजह से आपसे बात करना बंद कर दिया। आपको बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग तरीके से पता भी है कि वो किसी थर्ड पर्सन की वजह से आपसे बात करना बंद कर दिए हैं, लेकिन फिर भी आप उनके पीछे भाग रहे हैं, फिर भी आप उनके कॉल मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं। तो डियर आपके दिल में उनका नाम है, आप उनसे सच्चा प्यार करते हैं। तो अगर वो आपसे प्यार नहीं करते तो फिर आप इतने उनके पीछे भागिए मत। आपकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है ना। प्यार मांगा नहीं जाता है, प्यार मिलता है। जब कोई सामने वाला पर्सन आपको नहीं समझ रहा और आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है कि वो इंसान आपको नहीं समझ रहा है, वो आपको नहीं समझ रहा है, बिल्कुल भी नहीं समझ रहा है, आपकी रिस्पेक्ट भी नहीं कर रहा है, आप कॉल मैसेज कर रहे हैं, वो आपके कॉल मैसेज का जवाब नहीं दे रहे, आपको उल्टा सीधा भी बोल देते हैं। आपको बहुत अच्छे से पता है कि कौन इंसान कैसा है। अगर कोई और इंसान आपसे कुछ बोलता है तो आप उससे बात करना बंद कर देते हैं, आप उससे लड़ाइयाँ कर लेते हैं, लेकिन आपका पर्सन आपको नहीं समझता, वो आपको कुछ बोलता है फिर भी आप उसकी बातें सुन लेते हैं।
तो आप समझिए, समझने की कोशिश करिए कि अगर आप किसी और पर्सन को जवाब नहीं देंगे, उससे बात करना बंद कर देंगे, तो डियर उससे आपकी लाइफ नहीं जुड़ी है, लेकिन ये आपकी लाइफ पार्टनर बनेंगे तो आपको कितना टॉर्चर करेंगे, इनके साथ आपकी पूरी ज़िंदगी जुड़ जाएगी। तो डियर ऐसे पर्सन को समझने की कोशिश करिए कि अगर वो आपको नहीं समझ रहे, वो आपकी तरफ नहीं वापस आ रहे हैं, तो ज़्यादा उनके पीछे पड़ करके अपनी ज़िंदगी को आप बर्बाद मत करिए, क्योंकि आप बहुत सैड एनर्जी में हैं। आप एनर्जी के बेस पे काम करिए, आप उन्हें टेलीपैथी करिए, लव वाइब्रेशन भेजिए, लेकिन सैड एनर्जी में मत रहिए। अगर वो आ जाए तो ठीक है, अगर वो नहीं आते, आप उनकी सोल से प्यार करते हैं, आप उनकी एनर्जी से प्यार करते हैं, लेकिन डियर अगर वो नहीं आ रहे हैं तो उनकी वजह से आप इस एनर्जी को, अपने अंदर की चेतना को तो तकलीफ़ नहीं दे सकते ना, आप खुद को तो तकलीफ़ नहीं दे सकते ना कि कोई बाहरी पर्सन, कोई दूसरा पर्सन आपको प्यार नहीं दे रहा है और आप खुद को तकलीफ़ दे रहे हैं। तो डियर थोड़ी सी समझदारी बना कर रखिए। आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है कि ये आपके कार्मिक पर्सन है जिनका कर्मा पूरा हो गया आपसे, वो दूर हो रहे हैं। अब उनका कार्मिक बर्डन जो है वो उनकी लाइफ में जो थर्ड पर्सन आया वो उनके साथ पूरा करेगा ना। तो डियर उनको भी तो अपना बुरा कर्मा पूरा करना पड़ेगा ना, इसलिए उनको जाने दीजिए। आप थोड़ी समझदारी बना कर रखिए कि कोई दूसरा पर्सन आपको प्यार नहीं दे रहा है, वो आपको तकलीफ़ दे रहा है, आप खुद के साथ खुद को तकलीफ़ दे रहे हैं। तो डियर कोई दूसरा भी आपको तकलीफ़ दे रहा है और आप, और आप खुद की चेतना को भी तकलीफ़ दे रहे हैं। तो आप समझदारी बना कर रखिए और आप अपनी एनर्जी को बैलेंस करिए, पॉजिटिव एनर्जी में आइए, सैड एनर्जी से बाहर निकलिए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जो आपके सोलमेट होंगे वो आपकी लाइफ में आ जाएंगे। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि जब तक किसी चीज़ का टाइम नहीं आता ना तब तक वो चीज़ नहीं मिलती है, कितनी भी मेहनत कर ले। अगर हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई दूसरा पर्सन आने वाला हो, सोलमेट आपका आने वाला हो, क्योंकि बहुत लोगों की लाइफ में ऐसा होता है कि पहले उन्हें बहुत तकलीफ़ मिलती है, हो जा कभी-कभी कुछ लोगों के साथ तो ऐसा भी हो जाता है कि उनकी शादी भी हो जाती है उनके कार्मिक लोगों से, लेकिन जब तक उनका कार्मिक बर्डन पूरा नहीं होता तब तक वो उनके साथ डील करते हैं। जब उनका कार्मिक बर्डन पूरा हो जाता है तो डियर उनकी शादी टूट जाती है और उनकी शादी कहीं और हो जाती है, उनकी लाइफ में कोई और आ जाता है और वो उस शादी से पहले वाली शादी से बहुत खुश रहते हैं। उनकी लाइफ में ऐसा लगता है कि सब कुछ बदल चुका है, इतनी भी खुशियाँ आएंगी पता नहीं था। डियर आपने भी बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा होगा, आप जानते भी होंगे। तो थोड़ी सी समझदारी बना कर रखिए, पॉजिटिव चीज़ें देखिए, पॉजिटिव लोगों से मोटिवेट होइए, ठीक है। आप सिर्फ पॉजिटिव रहिए। आपके दिल में आपके पार्टनर का नाम है, आप उनकी सोल से कनेक्ट रहिए, आप उनकी सोल से प्यार करिए, लेकिन आप सैड एनर्जी में मत रहिए, ठीक है।
कुछ लोग हैं जिनका कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत पॉजिटिव है। डियर, आपके दिल में भी आपके पार्टनर का नाम है, लेकिन किसी प्रॉब्लम की वजह से आपकी शादी नहीं हो रही है, लेकिन आप उनसे शादी करना चाहते हैं। आपका बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, आपके पर्सन आपको समझते भी हैं, आप दोनों ही एक दूसरे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आपको ऐसा लगता है कि आप दोनों इस जन्म के नहीं, कई जन्मों के साथी हैं। डियर, आप दोनों को बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, आप लोग सोलमेट भी हो सकते हैं। आपके दिल में भी आपके पार्टनर का नाम है और आपके पार्टनर के दिल में भी आपका नाम है। आप दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहेंगे, दोनों खुशी-खुशी एक साथ जीना चाहते हैं। डियर, आपके दिल में आपके पार्टनर का नाम है और आपके पार्टनर भी आपसे बहुत प्यार करते हैं और आप भी उनसे बहुत प्यार करते हैं। लेकिन हो सकता है कि आपके बीच एज डिफरेंट हो, आपके पर्सन छोटे हों या फिर बड़े हों, है ना, कोई भी इशू हो सकता है डियर, इस वजह से आपकी शादी नहीं हो रही है। लेकिन आप दोनों इंतज़ार कर रहे हैं और ये जो आपका इंतज़ार है ना और अपने ईश्वर पे भरोसा है ना, ये ज़रूर पूरा होगा, ज़रूर से ज़रूर पूरा होगा। आप बहुत पॉजिटिव सोल हैं, आप बहुत ज़्यादा ही पॉजिटिव सोल हैं। आप स्पिरिचुअल जर्नी में भी हो सकते हैं, हो सकता है कि ये आपके ट्विन हो, क्योंकि कुछ लोगों में एज डिफरेंट है और ट्विन सोल जर्नी में अक्सर एज डिफरेंट होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग मतलब इशू होता है जिसकी वजह से उम्मीद नहीं लगती है कि शादी होगी। लेकिन बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते हैं। तो डियर, आप मेडिटेशन बहुत ज़्यादा करते होंगे, हो सकता है अगर आप ट्विन सोल जर्नी में होंगे, आप बहुत स्पिरिचुअल होंगे। अगर आप ट्विन सोल जर्नी में भी हो सकते हैं, आपके पर्सन का नाम आपके दिल में है, आपके दिल में आपके पार्टनर रहते हैं। कुछ लोग हैं जिनके दिल में उनके क्रश रहते हैं। आपका किसी पे क्रश है तो डियर वो आपके दिल में रहते हैं। आप जब उठते हैं, सोते हैं, जागते हैं, खाते हैं, पीते हैं, कुछ भी करते हैं, हर टाइम दिलो दिमाग में सिर्फ और सिर्फ आपके क्रश रहते हैं। डियर, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, आप उन्हें बहुत पसंद करते हैं। आप उनकी फ़ोटो देख करके भी बहुत खुश हो जाते हैं, उनके बारे में महसूस करके भी बहुत खुश हो जाते हैं। आप जब सोते होंगे तो उनके ख्यालों में खोए रहते होंगे कि वो अभी क्या कर रहे होंगे, वो अभी कैसे होंगे, क्या होंगे। डियर, आप सिर्फ और सिर्फ उनके बारे में ही सोचते हैं, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। आप सोचते हैं कि अगर वो आपके साथ होंगे, कोई प्रॉब्लम भी होगी तो भी आप उसे संभाल लेंगे। आप किसी भी चीज़ को एडजस्ट कर सकते हैं अगर वो आपको मिल जाए तो। डियर, आप उनके लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को छोड़ सकते हैं और किसी भी चीज़ से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर जो चीज़ आपको नहीं पसंद है या आपकी बहुत बड़ी डिमांड है, आपको वो चीज़ नहीं मिल रही, तो भी आप एडजस्ट कर लेंगे, लेकिन आपको ये लगता है कि वो आपको मिल जाए। डियर, आप उन्हें बहुत शिद्दत से चाहते हैं। आप ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि वो कुछ दें या ना दें, लेकिन आपकी शादी, आपका फ्यूचर उनके साथ सेट कर दें।
वो आपके साथ पूरी लाइफ रहें, वो आपके हो जाएं। डियर, इससे बड़ी आपकी खुशी कोई नहीं है। आप उनसे बहुत प्यार करते हैं और आप यही उम्मीद करते हैं कि वो भी आपको पसंद करे, वो भी आपसे प्यार करे और वो आपसे अपने दिल की बात बोलें। डियर, आप उनको किसी भी हाल में खुश रखना चाहते हैं। आप ये चाहते हैं सिर्फ़ और सिर्फ वो आपके हो जाएं। आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, बिना स्वार्थ वाला। कहते नहीं है कि प्यार जो होता है तो वो फिर कुछ देख कर नहीं होता ना, तो इसी तरह से है। आपका प्यार हो सकता है कि जो आपके क्रश हैं वो ज़्यादा स्टेबल ना हो, आप ज़्यादा स्टेबल हों। हो सकता है कि आपके क्रश आपसे एज में छोटे हों या फिर बड़े हों, लेकिन डियर वो आपको बहुत पसंद है, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। कुछ लोगों के क्रश बहुत केयरिंग नेचर वाले होंगे, कुछ लोगों के क्रश बहुत स्मार्ट होंगे, बहुत सुंदर होंगे। डियर, ये कुछ भी अट्रैक्शन वाला प्यार नहीं है, सिर्फ दिल कनेक्ट हो चुका है, दिल वाला कनेक्शन है, दिल आ गया। डियर, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, आप उनके लिए जैसे पागल हो चुके हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करें आप, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। डियर, आपकी एनर्जी अभी इस तरह की है उनके लिए कि जैसे एक सॉन्ग है ना, वो हम आपको सजेस्ट करते हैं, आप एक बार सुन लीजिएगा। आपकी एनर्जी इस तरह की है इस टाइम। चाहा तो बहुत कि ना चाहे तुम्हें, लेकिन ये दिल ही तो है जो तुम पे आ ही गया। डियर, ये सॉन्ग आप पे बिल्कुल फिट बैठता है, आपकी एनर्जी बिल्कुल इसी तरह की है अभी। आपको हम कुछ शायरी भी सुना देते हैं जिस तरह की आपकी एनर्जी है उसी तरह की। क्या पता था कि तुमसे मोहब्बत हो जाएगी, क्या पता था कि तुमसे मोहब्बत हो जाएगी, हमें तो बस तेरा मुस्कुराना अच्छा लगा था। डियर, एक शायरी और सुनाते हैं। कुछ लोग दिल के इतने खूबसूरत होते हैं कि चाहे वो मिले या ना मिले, पर उम्र भर उन्हें चाहने का दिल करता है। आपकी एनर्जी इतनी ज़्यादा हाई है कि आप उनसे बहुत पॉजिटिव वाला लव करते हैं, जैसे राधा कृष्ण वाला, शिव शक्ति वाला। डियर, आप उनसे बहुत ज़्यादा सच्चे दिल से प्यार करते हैं। वो आपको मिले या फिर ना मिले, लेकिन आप उन्हें चाहते रहेंगे, आप उनसे प्यार करते हैं। आपको जैसे और लोगों की तरह चाहत नहीं है कि वो मिले आप, लेकिन आप डियर उन्हें देख करके भी बहुत खुश हो जाते हैं। अगर वो खुश रहते हैं, आपको दिख जाते हैं, आपसे बात होती है या फिर आपको ऑनलाइन मिले होंगे, डियर आप उन्हें देख करके भी बहुत खुश हो जाते हैं। आप उनके प्रपोज़ल का इंतज़ार तो कर रही हैं, अगर वो नहीं भी करते हैं तो भी आप उनसे उतना ही प्यार करते हैं। डियर, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि वो आपको मिले या फिर ना मिले, लेकिन डियर आप उनसे प्यार करते रहेंगे, क्योंकि वो भी बहुत पॉजिटिव सोल हैं और आप भी बहुत पॉजिटिव सोल हैं। आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, आपका स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, आपकी सोल एक दूसरे को मिनर आपकी एनर्जी एक दूसरे को मिरर करती है। वो भी आपको पसंद करते हैं, वो भी आपसे प्यार करते हैं, वो भी आपके बारे में ऐसा फील करते हैं। डियर, आपका स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है आपकी लाइफ में। हो सकता है कि कोई प्रॉब्लम हो, इस वजह से वो आपसे अभी ना बोल रहे हो और आप उनसे अभी अपने दिल की बात ना बोल रहे हो, या फिर आप लोग ये सोचते हो कि शायद ऐसा उनके दिल में कुछ नहीं होगा जैसे आपके दिल में है। लेकिन डियर, आप दोनों ही एक दूसरे से प्यार करते हैं और आप तो उनसे बहुत ज़्यादा ही प्यार करते हैं। आपके दिल दिमाग हर टाइम ख्वाबों ख्यालों में सिर्फ और सिर्फ वही रहते हैं, आपके क्रश। डियर, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा ही प्यार करते हैं। आप उनके लिए तो कुछ भी कर सकते हैं। आपको ऐसा लगता है सिर्फ वो आपसे अपने दिल की बात बोल दें, आपका तो जैसे भूख प्यास नींद सब कुछ उड़ जाएगी। और उन्होंने आपसे अपने दिल की बात बोल दी, अपने फीलिंग्स बता दी। डियर, आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। डियर, आप उनको देख करके, उन्हें महसूस करके बहुत खुश हो जाते हैं। अगर आप बहुत बिज़ी होते हैं, बहुत टेंशन में होते हैं और आप उनसे बात करते होंगे या फिर उनका कोई मैसेज आ जाता होगा तो डियर आपकी जैसे टेंशन गुम हो जाती है, आपको फिर कुछ भी याद नहीं रहता, आप खुश हो जाते हैं। आप उनके कॉल मैसेज से बहुत खुश हो जाते हैं। तो सोचिए अगर वो आपसे अपने दिल की बात बोल देंगे तो आप कितने खुश हो जाएंगे। डियर, आप बहुत पॉजिटिव सोल हैं और वो भी बहुत पॉजिटिव सोल हैं। आप हमेशा पॉजिटिव रहना और मेडिटेशन करते रहना। आप जो चाहते हैं आप उसे मैनिफेस्ट करिए, वो आपको ज़रूर मिल जाएगा। डियर, आप बहुत पॉजिटिव सोल हैं। आप अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए। आप जो चाहते हैं वो आप मैनिफेस्ट करिए, वो आपको ज़रूर मिलेगा। लोग क्या कहते हैं अगर ये सोचेंगे तो फिर लोग क्या सोचेंगे। लोगों का काम लोगों को करने दीजिए। आप सिर्फ मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए। आपसे हमारी रीडिंग कितनी मैच हुई है, आपको हमारी रीडिंग कैसी लगी है, प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। Jai shri Krishna.